क्या आपको भी लौकी खाना बिल्कुल पसंद नहीं है? तो ये रेसिपी आप ही के लिए है। लौकी की इतनी टेस्टी रेसिपी बताऊंगी कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे और हर बार लौकी मांग मांग के खाओगे। तो ये रेसिपी एंड तक ज़रूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। लौकी की ये मज़ेदार रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लंबी वाली जो लौकी होती है ना, पतली वाली, वो ले ली है। एक लौकी ली है, ये कम से कम होगी पौन किलो के करीब लौकी। तो इसको मैं छील के और इसको साफ़ कर लूँगी, अच्छे तरीके से धो लूँगी। ये देखिए मैंने इसको छील लिया है। अब इसके आगे वाला जो हिस्सा है और पीछे वाला जो हिस्सा है इसको हम काट के अलग कर लेंगे। इस रेसिपी के लिए आपको बिल्कुल फ्रेश लौकी लेनी होगी। तो अब देखिए इस तरीके से लौकी के हम गोल गोल पीसेस काट लेंगे। पीसेस की जो मोटाई है वो आधे इंच तक रखिएगा ताकि अच्छे से पक जाए और लौकी कच्ची ना रहे। अक्सर मैंने घर में और बाहर भी बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं फ्रेंड्स जो लौकी बिल्कुल भी खाना पसंद नहीं करते हैं, लौकी के नाम से ही दूर भाग जाते हैं। इस तरीके से एक बार आप लौकी बनाइए, लोग मांग मांग के खाएंगे ये सब्ज़ी और बार बार आपको बनानी पड़ेगी, इतनी टेस्टी ये सब्ज़ी बनती है। तो ये देखिए इस तरीके से गोल गोल टुकड़े मैंने जो है लौकी के काट लिए हैं। तो ये सारे के सारे जो लौकी के पीस हैं इनको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम एक मसाला बनाएंगे जो इस लौकी को बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देगा। तो इस मसाले के लिए सबसे पहले मैंने आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लूँगी मैं, आधा चम्मच ही मैंने इसके अंदर धनिए का पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैं इसके अंदर अमचूर का पाउडर डाल रही हूँ और यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून के करीब मैंने गरम मसाला ले लिया है, वो भी इसमें डालेंगे। साथ में नमक डाल दूँगी मैं इसमें स्वाद अनुसार। तो ये बेसिक मसाले हैं, इनके साथ साथ मैं इसके अंदर डाल रही हूँ बेसन। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर दो से तीन चम्मच के करीब बेसन डाल रही हूँ। बेसन से जो भी चीज़ आप बनाते हो वो टेस्टी बन जाती है। तो ये सारे के सारी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे मसाले के साथ। बेसन किसी भी रेसिपी में अगर आप डालो तो वो जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। तो यहाँ पे मैंने सारे के सारे मसाले के साथ बेसन को मिक्स कर लिया है अच्छे तरीके से और ये तैयार हो गया है। अब ये हम जो बेसन है इसको हमारी लौकी के ऊपर छिड़क देंगे और अच्छे से एक एक पीस को हम जो है इसके ऊपर कोट कर लेंगे ताकि जब हम लौकी को बनाएं तो इसके अंदर ए, हर एक पीस के अंदर बहुत ही अच्छा सा मसाले का टेस्ट आए। तो ये देखिए ये सारी की सारी जो लौकी है अच्छे तरीके से मसाले में कोट हो गई है और ये बहुत ही चटपटी लगेगी अब बनाने पे। तो यहाँ पे मैंने देखिए एक फ्राइंग पैन ले लिया है और इसके अंदर हम ये जो लौकी है इसको सेकेंगे। तो इसके अंदर मैंने दो से तीन चम्मच के करीब ऑयल डाला है, ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है, दो से तीन छोटे चम्मच डाला है। अब ये सारी की सारी लौकी जो है हम इसके अंदर फ्राई करने के लिए रख देंगे।
तो ये मैंने लौकी सारी रख दी है। इसके बाद मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी छिड़कूँगी और इसको ढक के हम कम से कम दो से तीन मिनट तक एक तरफ मीडियम आंच पे सेकेंगे। दो से तीन मिनट के बाद देखिए इसको मैं पलट लेती हूँ और ये बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है एक तरफ लौकी के। तो इसको पलट के हम दूसरी तरफ से अब सेकेंगे। ये देखिए कलर ही इतना प्यारा आया है और टेस्ट तो ये बहुत ही अच्छा करेगी। अच्छी सी खुशबू भी आ रही है अभी। तो अभी दूसरी तरफ पलट दिया है मैंने, अब इस पर भी और इसको भी ढक के हम जो है दूसरी तरफ से सेक लेंगे दो से तीन मिनट। और ये देखिए दोनों तरफ से सेकने के बाद मैं इसको निकाल लूँगी प्लेट में। तो इस तरीके से सारे लौकी के पीसेस जो हैं हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और ये देखिए अभी से ही इतनी टेस्टी लग रही है। तो ये कम से कम समझ लीजिए आपका जो है फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तो ये कुक हो गई है। अब बाकी की हम जो है लौकी को ग्रेवी में कुक करेंगे। तो ये जो है देखिए दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया है, हल्का सा पानी छिड़क के और इसको कुक करने के लिए रख देंगे। पानी छिड़कना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि बेसन जो है इसके अंदर जल ना जाए। और धीमी आंच पे इसको मैंने देखिए पका लिया है अच्छे तरीके से। तो लौकी के पकाने के बाद चलिए अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए फिर से मैंने फ्राइंग पैन के अंदर दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल डाला है। इसके अंदर मैं डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और साथ में एक तेज पत्ता मैं डाल रही हूँ अच्छा सा फ्लेवर लाने के लिए। और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ प्याज। तो यहाँ पे प्याज को मैंने अच्छे तरीके से मिक्सी में पीस के इसकी बारीक पेस्ट बना ली है। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन प्याज लिए थे। अब इसको हमको तब तक पकाना है जब तक कि इनका कलर जो है अच्छे से ब्राउन नहीं हो जाता। तो यहाँ पे देखिए प्याज तो हमारे अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची की पेस्ट बना के रखी थी, वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच के करीब अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची की पेस्ट मैंने डाली है। इसको भी अच्छे से भून लेंगे हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इनको भूनने के बाद मैं इसके अंदर टमाटो प्यूरी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने चार टमाटर को अच्छे से मिक्सी में पीस लिया था, वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद चलिए इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब धनिए का पाउडर और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च। ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, लेकिन ऐसी ग्रेवीज़ में इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है इससे। तो इसके बाद मैंने इसके अंदर हल्दी पाउडर डाला है आधा चम्मच के करीब और आधा चम्मच मैं इसके अंदर जो है नॉर्मल लाल मिर्च डाल रही हूँ। तो ये तीखी वाली लाल मिर्च है, दोनों तरह की मिर्ची मैंने इसमें यूज़ की है। इसके बाद मैंने आधा चम्मच के करीब गरम मसाला भी डाला है और एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर कसूरी मेथी डाल रही हूँ अच्छे तरीके से क्रश करके। तो ये सारे मसाले डालने के बाद इसको भी हम भून लेंगे अच्छे तरीके से मिक्स करके। मीडियम आंच पे भूनिएगा, नहीं तो ये जल भी सकता है पैन में।
और ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनेगी। तो एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया, थोड़ा सा भून लिया है मैंने। इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ प्याज। ये देखिए बड़े बड़े टुकड़ों में कटे हुए प्याज मैंने लिए हैं। दो प्याज को बड़े टुकड़ों में काट के डाला है और इसी तरीके से बड़े बड़े टुकड़ों में कटी हुई शिमला मिर्च भी मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। इनसे क्या है, ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनेगी और बिल्कुल ऐसे बनेगी जैसे ढाबे पे मिलती है। तो ये बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार इस तरीके से आप लौकी बना लोगे ना तो बिल्कुल भी नहीं बनाओगे नॉर्मल वाली लौकी। हमेशा लोग मांग मांग के इस तरीके से लौकी खाएँगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको ढक के हम कम से कम दो से तीन मिनट तक पकाएँगे बिल्कुल धीमी आंच पे। दो मिनट अच्छे तरीके से पकाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप के करीब फिटी हुई दही। तो ये दही को मैंने अच्छे तरीके से फेंट के स्मूथ कर लिया था और उसके बाद डाला है। दही हम इसके अंदर ज़्यादा खट्टी वाली यूज़ नहीं करेंगे। तो ये दही डालने के बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और देखिए लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनती है ये, ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब इसको हम दो मिनट और पकाएंगे ताकि ये अंदर तक जो सब्जियां हैं पक जाएं और दही भी अच्छे से पक जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही अच्छे से दही पक गई है, खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो अब इसके अंदर हम पानी डाल देते हैं ग्रेवी को थोड़ा सा जो है पतला करने के लिए। और साथ साथ में मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ क्योंकि अब तक हमने इसमें नमक नहीं ऐड किया था। तो इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। मैंने इसके अंदर डेढ़ कप के करीब पानी डाला है। और अब इसके अंदर हम ये हमारी लौकी जो हमने फ्राई करके रखी थी ना, ये डाल देंगे। ये लौकी पहले से ही फिफ्टी परसेंट कुकड है, तो अभी हमें इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही झटपट से अब ये हमारी जो सब्ज़ी है बनके तैयार हो जाएगी। थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसको मैं ढक के पकाऊंगी दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारी सब्जी है लौकी की, ये बहुत ही टेस्टी शाही लौकी हमारी तैयार हो गई है और लग रही है ना डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी बनती है। अंदर तक ये पक गई है और इसका कलर, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छे आए हैं। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, रेस्टोरेंट स्टाइल लौकी की रेसिपी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और ये देखिए बहुत ही टेस्टीLauki ki recipe तैयार है। तो ये रेसिपी तो आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए आप लोगों से मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टेस्टी रेसिपी में, तब तक के लिए बाय। और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.